जिया बेटा, तुम्हारे लिए खुशखबरी है, तुम्हारी मामा को ग्रेट मदर का अवार्ड मिलने वाला है। जिया,
ये तीनों इंडियंस कौन है मामा? क्या रिश्ता है आपका इनसे? 19 साल से हर महीने ये तीनों आपको चेक क्यों भेजते रहे? My father mister Britannia, अरे ऐसा आदमी कभी था ही नहीं, और ना ही कोई ब्रिटानिया फैमिली थी, और ना ही मेरे पापा ने किसी हिंदुस्तानी की जान बचाई थी। ये सिर्फ आपने एक मनगढ़ंत कहानी घड़ी थी मुझे झूठा दिलासा देने के लिए। असली कहानी तो ये है कि मेरा एक बाप नहीं, तीन बाप है। ये तीन इंडियंस मेरे बाप हैं और आप एक बिन बिहाई मदर, और मैं इन तीनों की नाजायज औलाद हूं।
Stop it Jiya, stop it. तुम हद से ज्यादा बोल रही हो।
मैंने तो आपको एक नेक, शरीफ और कैरेक्टर वाली माँ समझा था, मगर आपका तो कोई कैरेक्टर ही नहीं है।
जिया,
आप जैसी गिरी हुई औरत को ग्रेट मदर का अवार्ड मिल रहा है, ये हर माँ की तौहीन है। ग्रेट मदर का अवार्ड एक ग्रेट मदर को मिलता है, एक गिरी हुई औरत को नहीं, एक बदचलन औरत को नहीं। आपके इस थप्पड़ ने साबित कर दिया कि जो कुछ भी मैंने कहा वो सच था। और एक सच आप भी सुन लीजिए, आज के बाद ना तो मेरा आपसे कोई ताल्लुक है और ना इस घर से।
मिसेस ब्रिटानिया, जिया को रोको।
Madam, Jiya baby, Jiya baby.
अगर गुस्से में कुछ उल्टी सीधी हरकत कर गई तो आपको जिंदगी भर पछताना पड़ेगा। रोकिए please।
Trowbridge police station, Chakraborty speaking.
मैं मिसेस ब्रिटानिया बोल रही हूँ।
Hello Mrs Britannia, good afternoon.
Officer, एक लड़की मेरी गाड़ी चुरा कर भाग गई है, उसे आप फौरन गिरफ्तार कर लीजिए।
No
Arrest her please.
कैसी मां है आप, अपनी ही बेटी को जेल में डालने का इंतजाम कर दिया।
जिया बेबी को प्यार से समझाने का था, सब ठीक हो जाता।
हाँ।
अरे उसके लिए एक रात जेल में रहना बेहतर है, बजाय इसके कि वो मुझसे हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाए। मेरा दिल पत्थर का नहीं है, मैं उसकी माँ हूँ। कल सवेरे मैं पुलिस स्टेशन जाकर अपनी जिया को प्यार से समझाकर घर ले आऊंगी। हाँ।
मैडम चाय।
नहीं मरिया। Hello,
Good afternoon Mrs Britannia, traffic inspector Rishi speaking. आपकी लड़की का एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया।
क्या एक्सीडेंट हो गया?
हम उसको सर शिवसागर राम गुलाम हॉस्पिटल लेकर जा रहे हैं।
मैं अभी आ रही हूँ। जिया का एक्सीडेंट हो गया।
है? जिया का एक्सीडेंट?
ओ my God, इसका मतलब है आशा को मैं अब तक 21 लाख रुपए भेज चुका हूं।
मैं उल्लू का पट्टा, एक कंपनी के सारे शेयर उसके नाम कर दिए, कुल मिला के 31 लाख का फटका पड़ा है मुझे।
और मेरा टोटल तो 27 लाख तक पहुंच गया।
आशा ने हम तीनों को बेवकूफ बनाया।
हम तीनों को उसने उषा फैन की तरह घुमा दिया और हम उल्लू के पट्टों की तरह घूमते रहे घूमते रहे। Mister Britannia, mister Britannia.
और देखो मेरा क्या हाल हो गया, माल भेजते भेजते सारे बाल चले गए।
अरे नई टेक्निक से बाल तो आ जाएंगे, लेकिन माल कहां से उगाएंगे?
You know, कल सुबह 10 बजे मुझसे मिलने गया था।
अरे 10 बजे तो मैं उससे मिलने गया था।
तुम भी?
हाँ,
लेकिन वहां तो इंश्योरेंस वाला अंदर था।
मुझसे कहा कि इंश्योरेंस वाला बाहर है।
अरे जब मैं अंदर था तो मुझसे भी यही कहा कि इंश्योरेंस वाला बाहर खड़ा है।
अरे बाहर तो मैं खड़ा था, बार बार दरवाजा मेरे मुंह पे मार रही थी और कह रही थी कि इंश्योरेंस वाला अंदर खड़ा है।
लेकिन अंदर तो मैं था।
अरे ठहरो ठहरो, इसका मतलब यह हुआ कि उसने हम तीनों को इंश्योरेंस वाला बनाकर खूब बेवकूफ बनाया।
इतना रुपया भेजने के बाद उस लड़की का बाप कौन है यह पूछना तो हमारा हक बनता है।
इसमें पूछने की क्या बात है, जिया का बाप मैं हूं। उसकी मुस्कुराहट, उसकी आंखें बिल्कुल मेरी जैसी हैं।
अच्छा तो ला मेरे 31 लाख और बन जा उसका बाप।
हैं?
मिसेस ब्रिटानिया ही बता सकती हैं कि जिया का असली बाप कौन है।
राइट, मदर ही जानती है कि असली फादर कौन है।
उसने हम तीनों से पैसे लिए, क्या कहते हैं उसे?
चीट किया है, चीट।
हाँ चलो उसे ठीक करते हैं।
ये चीट किया। पाजी
पाजी
Let's get moving.
Oh no, तीनों एक साथ?
मिसेस ब्रिटानिया को बाहर बुलाओ।
हमको पाई पाई का हिसाब लेना है।
किधर है वो?
मैडम हॉस्पिटल गया है, एक्सीडेंट हो गया।
हॉस्पिटल? क्यों?
एक्सीडेंट किसका?
जिया बेबी का।
जिया बीबी का।
सोच क्या रहे हो?
पाजी।
पाजी
आप लोग हॉस्पिटल नहीं जाना प्लीज सर, don't go. नहीं जाना हॉस्पिटल, नहीं जाना, गड़बड़ हो जाएगा।
आया बाबा, आया आया। ओह
हेलो,
आप तीनों एक साथ?
Oh never mind, Mrs Britannia घर में है?
नहीं है।
ओह
वाह, कितना खूबसूरत घर है ना।
<laughs>
अरे आज तो उनको मान पत्र मिलने वाला है।
हाँ?
ग्रेट मदर का।
यही बताने के लिए तो आए हैं हम लोग यहाँ पे।
लेकिन मैडम घर पर नहीं है।
देखो मारिया, तुम उनसे कह देना कि हमें पूरी कहानी का पता चल चुका है।
आपको पूरा स्टोरी मालूम हो गया?
Yes Maria,
full story?
हाँ, A to Z मालूम हो गया है।
A to Z मालूम हो गया?
हाँ हाँ, हमें सब कुछ मालूम हो गया है।
ओह, अब इंडियन औरत कितना ग्रेट है।
देखो मारिया, जो मिसेस ब्रिटानिया के साथ हुआ वो तो किसी भी औरत के साथ हो सकता है।
हाँ हो सकता है। वो टाइम हमारा मैडम कितना छोटा था, 16 साल का, स्वीट 16। 10 दिन में तुम तीनों का हस्बैंड उनका लाइफ में आया और इंडिया चला गया। फिर तुम्हारा हस्बैंड लोग 19 इयर्स चेक भेजकर मैडम का मदद करता रहा। What a beautiful love story.
Maria, Mrs Britannia कहाँ है?
हॉस्पिटल में। एक मदर, 3 फादर, एक डॉटर, सब मिलने वाला है।
Come on, let's go to the hospital.
चलो।
जिया, जिया मेरी बच्ची, तुम ठीक तो हो ना? Are you all right?
काश कि मैं मर जाती।
ओ जिया, मेरी जिंदगी पहले ही जख्मों से भरी हुई है, उन जख्मों को और चोट ना पहुंचाओ।
Why not? तुम्हारी परछाई से मेरी जिंदगी जल गई है, मेरी सारी खुशियां जल गई हैं, क्योंकि मेरी जिंदगी तुम्हारी बदनाम जिंदगी से जुड़ी हुई है।
जिया, मेरी जिंदगी में जो अनहोनी हुई है वो मेरी मजबूरी थी।
क्या मजबूरी में दुनिया की हर औरत ऐसी ही गलती करती है जो आपने की है?
एक मजबूर औरत कोई भी गलती कर सकती है जिया। मजबूरी में ही औरत तवाइफ बन जाती है या फिर वक्त और हालात से हार कर आत्महत्या कर लेती है। तुम्हारी जिंदगी में कभी कोई मजबूरी आई नहीं ना, इसलिए तुम्हें पता ही नहीं कि मजबूरी क्या होती है।
मैं नहीं मानती कि दुनिया में ऐसी कोई मजबूरी है जो इंसान को इतना गिरने पर मजबूर कर दे।
मजबूरी थी जिया, जानना चाहती हो तो सुनो। मेरे पापा यानी तुम्हारे नाना जी को कैंसर हो गया था। अचानक ढेर सारे रुपयों की जरूरत पड़ गई थी। मैं अकेली लड़की जात इतने सारे रुपए कहां से लाती? क्या कैंसर से तड़पते हुए मेरे पापा को मरने के लिए छोड़ देती? थोड़े से वक्त में ढेर सारे रुपए इकट्ठा करने के लिए मुझे वो कदम उठाना पड़ा जिसका पछतावा मुझे जिंदगी भर रहेगा। मैंने पाप जरूर किया है जिया, मगर उस पाप में भी एक पुण्य की भावना छुपी थी, मेरे पापा को बचाने की भावना। मगर अफसोस, ना मैं अपने पापा को बचा सकी और ना ये दाग मिट सका।
फैंटास्टिक, गुड स्टोरी मामा। कहानी बनाने में तो आप मास्टर हैं।
व्हाट? तुम्हारा मतलब है कि ये एक कहानी है, ये एक झूठ है?
यस, जिस तरह आपने मिस्टर ब्रिटानिया की एक झूठी कहानी बनाकर 19 सालों तक इस शहर के लोगों को और अपनी बेटी को बेवकूफ बनाया, उसी तरह ये भी एक झूठी इमोशनल स्टोरी है।
मेरी जिंदगी की सच्चाई तुम्हें एक झूठी कहानी लग रही है?
सच तो सिर्फ ये है कि मैं एक नाजायज औलाद हूं। आपने उन तीनों को अपना जिस्म नहीं बेचा, बल्कि बदकिस्मती की चौखट पर मेरी तकदीर बेच दी, मेरा प्यार बेच दिया। एंड what a surprise, आज शहर वाले आपको ग्रेट मदर का अवार्ड देने वाले हैं, मगर आप उस अवार्ड के काबिल नहीं हैं। You don't deserve it. लेकिन ग्रेट मदर साबित करने के लिए आप वहां भी कोई अच्छी सी कहानी कर देंगी जिसे सुनकर लोगों की आंखों में आंसू आ जाएंगे, वो जोर जोर से तालियां भी बजाएंगे। लेकिन ये सब देखने के लिए मैं जिंदा नहीं रहूंगी। I will commit suicide. मैं आत्महत्या कर लूंगी। Now you please go, go please go.
ठीक है, आज मैं भी आत्महत्या कर लूंगी, सामाजिक आत्महत्या। आज मैं अवार्ड फंक्शन में जाकर सबके सामने अपनी असलियत बता दूंगी, कह दूंगी कि मैंने 3 आदमियों को चीट किया, अपनी बेटी को चीट किया, अपनी बेटी की जिंदगी बर्बाद करने वाली एक गुनहगार मां हूं मैं। 19 साल तक 3 आदमियों से रुपए चुराने वाली एक चालबाज औरत हूं मैं। मैंने एक नहीं तीन तीन आदमियों के साथ नाजायज ताल्लुकात जोड़े हैं। मैं इस अवार्ड की बिल्कुल लायक नहीं हूँ। I will go there and announce to the whole world कि मैं एक ग्रेट मदर नहीं, एक ग्रेट होर हूँ। हैप्पी?